दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों बुआ ने अपने लिए बंगला बनवाया, बबुआ टोटी चुरा ले गया। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सपा बसपा पर सीधा निशाना साधते हुए कहा है कि दोनों ही दल अपनी हार देख करके अभद्र टिप्पणियां कर रहे हैं और प्रधानमंत्री मोदी से उनकी जाति पूछ रहे हैं। योगी ने अलग अलग चुनावी सभा में कहा है कि अपनी हार को देख करके सपा बसपा अब अभद्र टिप्पणियों पर उतारू हो गए हैं। अब यहां तक कि प्रधानमंत्री मोदी से अब उनकी जाति पूछी जा रही है। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि मोदी जी की जाति पूछने वालों से ये पूछा जाना चाहिए कि उन्होंने दलितों और गरीबों के लिए क्या किया। वहीं मोदी जी ने दलितों और गरीबों के लिए विकास कार्य के लिए योगी ने कहा है कि अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि भारत में किसी प्रधानमंत्री ने सफाई कर्मियों के पैर धोए। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री ने कहा है कि जो गरीब है उनकी योजनाओं का लाभ पहुंचाया है, किसी को जाति पूछकर के उसे अब लाभ नहीं दिया गया है। योगी ने कहा है कि मोदी ने गरीबों को, महिलाओं को, युवाओं और किसानों की योजनाओं का भी लाभ पहुंचाया। योगी ने कहा है कि बुआ की सरकार थी तो गरीबों का मकान बनाने के बदले अपना बंगला तो सबसे बड़ा बना लिया, लेकिन बबुआ तो इससे भी बड़ा निकला। पहले सरकारी पैसे से अपना बंगला बनाया और फिर कोर्ट के आदेश से उसे टोटी चुरा ले गया। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि मोदी ने योगी को दुनिया के सामने भारत के नाम से पेटेंट करवा दिया। अब कोई भी अपने नाम से योग को पेटेंट नहीं करवा सकता।
जी हाँ
दोस्तों अगली बड़ी खबर है, क्या चुनाव बाद मायावती एक बार फिर से बीजेपी से हाथ मिला सकती है? जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के छह चरण पूरा हो चुके हैं। सातवें और अंतिम चरण से पहले सभी पार्टियां पूरे दमखम से प्रचार कर रही हैं। जब अखिलेश यादव से पूछा गया कि क्या चुनाव बाद मायावती एक बार फिर से बीजेपी के साथ जा सकती है, तो इस पर सपा प्रमुख ने कहा है कि गठबंधन का कोई भी साथी बीजेपी के साथ नहीं जाएगा। वहीं इसके बाद जब अखिलेश यादव से मायावती ने के प्रधानमंत्री बनने पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि 23 मई के बाद गठबंधन मिलकर के यह तय करेगा। अखिलेश यादव ने कहा है कि प्रधानमंत्री तो नया होगा और उत्तर प्रदेश से ही होगा, तो हम सबसे ज्यादा खुश कौन होगा। जब उनसे पूछा गया कि उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री मोदी और राहुल गांधी भी चुनाव लड़ रहे हैं, इस सवाल पर अखिलेश यादव ने कहा है कि सबको पता होगा कि मैं किसको समर्थन करूंगा, लेकिन यह 23 मई के बाद तय होगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने कहा है कि कांग्रेस खुद ही स्वीकार कर रही है कि जितने भी उसके प्रत्याशी लड़ रहे हैं वे सभी कमजोर हैं। कांग्रेस के लोग अपनी पार्टी को बचाने के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि यह गठबंधन बीजेपी को रोकने के लिए बनाई गई है। इससे पहले सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने रैली में कहा है कि यह चुनाव देश के भविष्य का चुनाव है, यह हमारे अपने भविष्य से जुड़ा हुआ नहीं है।
जब देश बहुत नाजुक स्थिति में है, चाय वाला बनकर आने वालों की चाय पांच साल में कैसी होगी यह पता चल जाएगा। अब चाय वाले चौकीदार बनकर क्या है? जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि इन लोगों ने किसानों को धोखा दिया है। आज पांच साल और दो साल बीत गए मगर लागत भी नहीं मिली। जो आय बढ़ना चाहिए था उससे गरीब किसानों को और ज्यादा नुकसान हुआ है। युवाओं से नौकरी छीनने का काम किया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, रिलायंस Jio का बड़ा ऐलान, वन प्लस सेवन सीजन का कैशबैक ऑफर भी दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, आज वन प्लस सेवन सीजन को भारत में लॉन्च कर दिया जाएगा, लेकिन उससे ठीक पहले रिलायंस Jio यूजर्स के लिए एक बेहतरीन ऑफर दे रहा है। रिलायंस Jio कैशबैक ऑफर दे रहा है। Jio यूजर्स को यह फायदा मिल जाएगा, जहां उन्हें चौवन सौ रुपए का कैशबैक मिल रहा है। ये कैशबैक पहले प्रीपेड रिचार्ज पर होगा, यानी कि दो सौ निन्यानवे रुपए। हालांकि एक पैच में कैशबैक छत्तीस वर्क्स के रूप में मिलेगा, जहां आपको हर वाउचर में एक सौ पचास रुपए दिए जाएंगे। इसे आप माई Jio ऐप से ले सकते हैं। वाउचर्स का फायदा उठाने के लिए Jio यूजर्स को दो सौ निन्यानवे रुपए के रिचार्ज कराने होंगे। यूजर्स जहां ऑफर का फायदा एक सौ उनचास रुपए में उठा सकते हैं। प्लान में तीन जीबी और चार जीबी डाटा रोजाना दिया जाएगा, वो भी अट्ठाईस दिन के लिए। इस दौरान अनलिमिटेड वॉइस कॉल और एसएमएस और Jio ऐप भी इसके साथ मौजूद रहेगा। वहीं यूजर्स को उनचालीस रुपए के और फायदे दिए जा रहे हैं, जिसमें से एक कूपन है, उसमें दो हजार रुपए तक का ऑफर है। इजी मैट्रिक कूपन है जो कि पंद्रह सौ पचास रुपए का फ्लाइट टिकट का भी छूट मिलेगा। होटल बुकिंग पर पंद्रह फीसदी की छूट। इस दौरान यूजर्स चुंबक कूपन का भी इस्तेमाल उठा सकते हैं जो कि तीन सौ पचास रुपए का होगा। Jio बॉयड स्पीड ऑफर दोनों नए हैं और पुराने यूजर्स के लिए जो कि वन प्लस सेवन या वन प्लस सेवन प्रो खरीदेंगे यूजर्स उनका फायदा Jio com Reliance digital my Jio app पर उपलब्ध कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत से कॉन्ट्रैक्ट मिला तो किसी और देश को नहीं बेचेगा एफ ट्वेंटी वन लड़ाकू विमान। जी हाँ दोस्तों, अमेरिकी विमान कंपनी लॉकहीड मार्टिन ने कहा है कि अगर भारत की ओर से एक सौ चौदह लड़ाकू विमानों की खरीद के लिए उसे नया एफ ट्वेंटी वन का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो वो दूसरे देश को बिक्री नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, व्यापार स्तर पर खरीदारी सौदे के लिए अमेरिका, यूरोपीय और रूसी कंपनियों से स्पर्धा से पहले विमान कंपनी ने इस तरह की पेशकश की है। लॉकहीड मार्टिन ने एक रणनीति एवं कारोबारी विकास के लिए उपाध्यक्ष विवेक लाल से कहा है कि अगर एफ ट्वेंटी वन का अनुरोध मिला तो भारत कंपनी के वैश्विक लड़ाकू विमानों के तंत्र का हिस्सा होगा, जो कि एक सौ पैंसठ अरब डॉलर का बाजार है। जी दोस्तों, आपको बता दें कि लाल ने कहा है कि नए लड़ाकू विमान को भारत में वायुसेना के साठ से ज्यादा स्टेशनों में परिचालन के लिए डिवाइस किया गया है और इसके महत्वपूर्ण पहलुओं में सुपीरियर इंजन मैट्रिक्स, इलेक्ट्रॉनिक युद्धक क्षमता और हथियार ढोने की क्षमता शामिल है। उन्होंने कहा है कि हम इस प्लेटफॉर्म और संरचना को दुनिया में किसी और को नहीं बेचेंगे। लॉकहीड मार्टिन की तरफ से यह महत्वपूर्ण प्रतिबद्धता है और यह भारत की महत्ता और भारत की अनूठा जागरूकता को रेखांकित करता है। पिछले महीने भारतीय वायुसेना ने करीबन 18 अरब डॉलर की लागत से 114 लड़ाकू विमान खरीदने के लिए आर यानी सूचना के लिए अनुरोध या शुरुआती विदिता जारी की है। इसमें हालिया वर्षों में सेना के सबसे बड़ी खरीद के तौर पर देखा जा रहा है। सौदे के शीर्ष पर दावेदार में लॉकहीड का एफ़ ट्वेंटी वन, बोइंग अठारह, दसाल्ट एविएशन का रफाल, यूरोफाइटर टाइफून, रूसी विमान और मिग 35 और साबा का ग्रेनेड शामिल है। अधिकारी सूत्रों के हवाले से खबर है कि भारतीय वायुसेना बालाकोट एयर स्ट्राइक और क्षेत्र में उभरती सुरक्षा स्थिति के मद्देनजर बड़े सौदों के अंतरिम रूप देने के लिए काम कर रहा है। लाल ने कहा है कि अगर लॉकहीड के अनुरोध मिल जाता है तो वह टाटा ग्रुप के साथ एफ़ ट्वेंटी वन आधुनिक निर्माण क्षेत्र के लिए स्थापित कर, करेगा। इसमें भारत को देश की रक्षा निर्माण के लिए सर्वांगीण विकास तंत्र को तैयार करने में भी मदद मिलेगी। आपको बता दें कि एफ़ ट्वेंटी वन और लॉकहीड के एफ़ सिक्सटीन ब्लॉक सत्तर लड़ाकू विमानों के समानता से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा है कि इस तरह के दृष्टिकोण अनुचित है क्योंकि दोनों देशों की संरचना मतलब प्लेटफॉर्म में अंतर है। उन्होंने कहा है कि एफ़ ट्वेंटी वन एयर फ्रेम युद्धक क्षमता, इंजन मैट्रिक्स, इंजन विकल्पों की उपलब्धता सहित विभिन्न पहलुओं के हिसाब से यह बिल्कुल अलग है। लॉकहीड ने फरवरी में बेंगलुरु में एयरो इंडिया शो में कहा था कि एफ़ ट्वेंटी वन का आकलन किया गया है। कंपनी ने कहा है कि वह भारतीय वायुसेना की विशिष्ट जागरूकता को पूरा ज़रूर करेगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रियंका का मोदी पर हमला। कहा जिसे जहाज़ बनाना नहीं आता है उसे दिया कॉन्ट्रैक्ट, सोचा मौसम क्लाउडी है और रडार नहीं आएँगे। जी हाँ दोस्तों, चुनावी घमासान के बीच मध्य प्रदेश के दौर में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी पर सीधा हमला बोला। उन्होंने कहा है कि रफाल के बहाने प्रधानमंत्री मोदी ने रडार बनाने का निशाना साधा है। प्रियंका गांधी ने मध्य प्रदेश के इंदौर में कहा है कि रफाल का कॉन्ट्रैक्ट ऐसे आदमी को दिया जिसने कभी प्लेन नहीं बनाया। उन्होंने सोचा कि मौसम क्लाउडी है, यानी आसमान में बादल है, किसी को पता नहीं चलेगा। प्रियंका गांधी ने नोटबंदी, जीएसटी और वन अधिकार कानून के ज़रिए प्रधानमंत्री मोदी को हमला बोला। प्रियंका गांधी ने कहा है कि वह इतने बड़े विशेषज्ञ हैं कि उन्होंने खुद तय कर लिया जहाज़ कौन बनाएगा, जिसने कभी ज़िंदगी में जहाज़ नहीं बनाया। उनको ज़मीन भी दे दिया, उनको कॉन्टेक्ट भी दे दिया, एच ए एल से बनवाया नहीं, जिसको पचास साल जहाज़ बनाया। इतने बड़े रक्षा विशेषज्ञ हैं, उन्होंने सोचा ऐसा काम करेंगे, मौसम क्लाउडी है और रडार पर नहीं आएँगे। दोस्तों अगली बड़ी खबर है, चीन भी समझौते के मूड में नहीं, पलटवार कर ट्रंप पर फोड़ा टैरिफ बम। जी हां दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की धमकी के बाद अब चीन ने भी पलटवार कर दिया है। जवाब में चीन के अमेरिकी प्रोडक्ट्स पर आयात शुल्क लगाने का ऐलान किया है, यानी दोनों देशों के बीच आने वाले दिनों में आर्थिक जंग और बढ़ सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि चीन ने कहा है कि एक जून से वह 60 अरब डॉलर का वेन्यू के अमेरिका गुड्स का शुल्क लगाएगा और चीन के cabinet tariff policy commission of the test council के एक बयान में कहा है कि चीन अमेरिकी सामानों पर पांच फीसदी से लेकर के पच्चीस फीसदी तक शुल्क लगाएगा। चीन 5140 अमेरिकी उत्पादों पर शुल्क लगाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अमेरिका और चीन के बीच व्यापार मसले को लेकर के ग्यारहवीं दौरे के बीच बातचीत असफल होने के बाद अब दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ रही है। समस्या का हल नहीं निकलने के लिए अमेरिका ने चीन के जिम्मेदार ठहराया है। ट्रंप ने व्यापार वार्ता के विफल होने का दोष भी चीन को मढ़ दिया है।
अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की चेतावनी दी है कि अगर चीन ने व्यापार समझौता नहीं किया तो वह बुरी तरीके से प्रभावित होगा। ट्रंप ने ट्वीट करके कहा है कि मैं राष्ट्रपति शी जिनपिंग और चीन के अपने अन्य सभी दोस्तों के खुलेआम कहना चाहता हूं कि अगर अपने व्यापार समझौता नहीं किया तो चीन बुरी तरीके से प्रभावित होगा, क्योंकि कंपनियां चीन को छोड़ अन्य देशों के साथ जाने के लिए बाध्य हो जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप ने जोर जोर से कहा है कि व्यापार वार्ता वैसी ही रही जैसा हम चाहते थे। चीन और अमेरिका के बीच व्यापार मोर्चे पर चल रही बातचीत के बिना किसी समझौते के खत्म होने के बाद दोनों देश एक बार फिर से युद्ध के स्तर पर आ सकते हैं। आपको बता दें, चीन के साथ व्यापार वार्ता विफल रहने के बाद आयात ट्रंप ने चीन से आयात होने वाले 200 अरब डॉलर के सामान का आयात शुल्क करीबन 10 फीसदी से बढ़ा करके 25 फीसदी कर दिया था। आपको बता दें कि अमेरिका चीन से होने वाले शेष 300 अरब डॉलर के आयात पर भी इसी प्रकार के शुल्क बढ़ाने की तैयारी में है। ट्रंप ने ट्वीट करके कहा है कि चीन के खिलाफ सख्त रुख अपनाने का संकेत दिया है। ट्रंप ने चीन के उत्पादों को भारी शुल्क लगाने के लिए अपने फैसले पर स्पष्टीकरण देते हुए कहा है कि हम सही हैं, हमें चीन के साथ जो हाँ रहना चाहिए हम वही हैं। याद रखिए, चीन ने हमारे साथ व्यापार समझौते को लेकर के बातचीत को तोड़ा है और फिर से बातचीत की कोशिश की है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि चीन से आपतित उत्पादों पर शुल्क बढ़ाने से अमेरिका को काफी राजस्व मिलेगा।